नमस्कार जैसी आराम राध है राध है दोस्तों आज के बेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि 28 अगस्त 2020 का दिन बिर्शब रासी वालों के लिए कैसा बीतेगा शब से पहले मैं बात करने वाला हूँ 28 अगस्त 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है दसमी नक्छत्र है मूल पक्छ है सुक्ल पक्छ दिन है सुक्र बारे आज के दिन सुर्य उदे का समय है पंच बज के संताबन मिनट सुर्य अस्त का समय है छे बज के छी आलीस मिनट रितू है सरद आज का दिन काल है बारह घंटे 49 मिनट 20 सेकेंड का महिना है भादर पद आज के दिन सुब शमय सुरू होता है 11 बज के 56 मिनट एम से 12 बज के 47 मिनट पी एम तक असुब शमय सुरू होता है 8 बज के 31 मिनट एम से 9 बज के 22 मिनट एम तक आज के दिन राहु काल सुरू होता है 10 बज के 45 मिनट एम से 12 बज के 21 मिनट पी एम तक दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग दोस्तों इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस वेडियो के नीचे जै मादुर्गे कमेंट कर दें और इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें दोस्तों इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का भाग्यसाली रंग भाग्यसाली अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें सुनें और फोलो करें शबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके कामकाज आपके काड़े अच्छत्र के बारे में दोस्तों आप में से जो भी लोग आज के दिन से नए काम की सुरुआत करना चाहते हैं तो नए काम को सुरू करने के दृष्टी कौन से आपका शमय आपका शाथ नहीं देगा आज के दिन अगर अपने कामकाज में अपने काड़े अच्छत्र में आप कोई पडिवर्तन कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पडिवर्तन के दृष्टी कौन से भी आपका शमय आपका शाथ नहीं देगा वैसे अगर आपके दामपत्य जीवन की बात करें तो दामपत्य जीवन के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जयादा बिहतर और शांदार है लेकिन अगर आपके सुवास्त की बात करें तो शुवास्त के दृष्टी कौन से आपका शमय शामाने से थोरा सा नीचे ह आप में से जो भी लोग मद्द पान करते हों नसा पान करते हों तो आज के दिन इन चीजों को आपको त्यागना होगा अन्य था आने वाले शमय के दौरान आपके श्वास्त के मामलों में आपको पड़ेसानी का सामना करना पड़ेगा इसके बाद है आपका धन संपती तो पैसों के दृष्टी कोंसे आपका शमय बहुत ही जियादा बिहतर और सांदार है आज के दिन आपके दैनिक जीवन यापन के लिए आपके पास पैसे काफी जियादा मात्रा में रहेंगे और पैसों की कहीं कोई शमस्या कहीं कोई पड़ पैसानी आपको नहीं होगी इसके बाद है आपका घर पड़िबार दोस्तों घर पड़िबार के दृष्टी कोंसे आपका शमय शामानी रहेगा न जियादा बिहतर न जियादा खराब आज के दिन अगर अपने घर पड़िबार में आप कोई पड़िवर्तन कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पडिवर्तन करने से पहले अपने घर वालों से आपको वर्ता लाप करना होगा दोस्तों आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली रंग है पारदर्सी और गुलाबी आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है आठ यानी की एट दोस्तों आज के दिन आप अशनान ध्यान करने के बाद मादुरगा की पूजा करें आपका शमय सांदर हो जाएगा तो दोस्तों यही था आपके आज के दिन का रासी फल तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और इस वेडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद